ये क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि जिस दिन मुझे इस अपॉर्चुनिटी के बारे में पता चला था तो शायद ईश्वर ने सबसे अच्छा दिन दिया था। कोई मुझे बैठ के समझा रहा था, मुझे समझ में आया। आज वही दिन आपके जीवन में आया हुआ है। आज आप चाहें, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने अभी तक इस बिजनेस में किस मुकाम को हासिल किया, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आप चाहें तो आज से बढ़िया कमिटमेंट के साथ काम करके, सिस्टम से काम करके एक नया इतिहास बना सकते हैं। वो किसके हाथ में है? वो आपके हाथ में है। कुछ ऐसी सात बातें हैं जो मैंने महसूस की है कि ऐसे क्या वजह होती है, क्योंकि देखिए हर आदमी चाहता है कि वो सफल हो जाए, हर आदमी चाहता है कि वो बहुत सारे पैसे बना ले, लेकिन ऐसी कौन सी चीज़ है जो रोक देती है? जानना चाहते हो आप? बस मेरे कुछ अनुभव हैं जो मैं आपके साथ में शेयर करता हूं कि आदमी ज्वाइन करने के बाद भी एक मेंटल स्टेट जो होता है उसका वो ये रहता है कि यार कर लेंगे, देख लेते हैं, अभी लोग ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, अभी कोई अच्छा समय आएगा, दिवाली के बाद करेंगे, मुहर्रम के बाद करेंगे, या फिर कोई ना कोई एक अच्छा अवसर आएगा तब से शुरुआत करेंगे। और वो अपने आप को कहीं ना कहीं होल्ड करके रखते हैं। कुछ लोग सोचते हैं पैकेज आ जाएगा तो करेंगे। आप अपने आप को रोको मत। देखिए उसको इस तरीके से समझो कि आप अभी अपने आप को मान लो कि एक ऐसी जगह है जहां पर आप प्रेजेंट में हैं। प्रेजेंट में क्या आप खुश हैं? क्या बहुत खुश, जिंदगी चल रही है, लेकिन कुछ ऐसी अपेक्षाएं, आकांक्षाएं हैं जिनको हम पाना चाहते हैं, जिनके लिए हम काम कर रहे हैं और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी की तलाश में हमेशा रहते हैं। वो अपॉर्चुनिटी तो आपको मिल गई। हेलो, वो अपॉर्चुनिटी मिल गई जहां जिंदगी बदल सकती है, वो आपके पास में मिल गई है। और आज हम जो भी हैं वो इस पोजीशन पर है। आज से सत्रह साल पहले मैं जिस पोजीशन पर था उस पोजीशन पर हो सकता है कि आप हो या आप मेरे से बेहतर पोजीशन पर हो। लेकिन इससे यदि आपको जाना है, कहाँ जाना है? What we want to be, हम क्या बनना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, क्या जिंदगी में किस मुकाम पर पहुंचना चाहते हैं, हो सकता है कि आप तलाश कर रहे हैं। अब ये चीज आपको मिल गई है तो अभी नेक्स्ट क्या करना है आपको? यदि आपको पहुंचना है नेक्स्ट लेवल पर तो क्या करना पड़ेगा? आपको सिर्फ एक ही काम करना है कि आपको छलांग लगा देनी है। सिर्फ सोचते भर नहीं रहना है, प्लानिंग भर करते नहीं रह जाना, आपको सिर्फ छलांग लगानी है, तो आप बिल्कुल पहुंच जाएंगे उस उस लेवल पर। वो सात बातें कौन सी है, मैं बहुत ही शॉर्ट में बहुत जल्दी बताता हूं आपको। नंबर फर्स्ट तो ये है कि हम हमें जो रोकता है वो हमारा पुराना जो right time at the right place.
हम ये यदि जिंदगी में हम सही समय पर सही स्थान पर यदि हैं तो हमारी आधी जीत तो वैसे सुरक्षित हो जाती है। और यदि आप देखोगे तो आज के पहले इतना अच्छा समय कभी भी नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि आज यदि आप देखोगे तो ये एक सर्वे है जो जिसको आप देख सकते हैं, नेट पे सर्च कर सकते हैं। ये सर्वे ये बताता है कि पूरी दुनिया में मल्टी लेवल मार्केटिंग को जिस तरीके से लोगों ने एक्सेप्ट किया है, उतना एक्सेप्टेंस की पोजीशन अभी इंडिया में बाकी है। और जब हम किसी इंडस्ट्री को कामयाब होते हुए देखना चाहते हैं, जब इंडस्ट्री आगे की तरफ बढ़ती है तो वो इंडस्ट्री जो है एक रिवॉल्यूशन में कुछ स्टेजेस होती है तब वो आगे बढ़ती है। अभी यदि आप देखोगे तो इंडिया जो है बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे खड़ा हुआ है। शुरू में लोग बिलीव नहीं करते थे, लोगों ने काम किया, धीरे धीरे बिलीव होना शुरू किया। और यदि आप देखोगे तो इन सारी चीज़ों में यू एस ए जो है बत्तीस करोड़ का बिजनेस कर रही है, जबकि वहाँ पॉपुलेशन कम है, वहाँ पर रहने वाले लोग कम है। बत्तीस हजार करोड़ का जो है वो टर्नओवर है उनका यू एस ए में। टोटल पॉपुलेशन बत्तीस करोड़ की पॉपुलेशन है मात्र। और इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है? एक सौ बत्तीस करोड़ है, तीन गुना ज़्यादा है यदि देखा जाए तो। इसी तरीके से यदि हर कंट्री के बारे में लिखा हुआ है और कहाँ पे कितना बिजनेस हुआ है, यदि यू एस ए में देखेंगे तो मात्र बत्तीस करोड़ की पॉपुलेशन में यदि जो बिजनेस हुआ है दो लाख बारह हजार पाँच सौ पचास करोड़ का ये टर्नओवर वहाँ पर होता है। और यदि इंडिया की बात करेंगे तो मात्र एक सौ बत्तीस की पॉपुलेशन में सात हजार आठ सौ का टर्नओवर अभी प्रेजेंट में है। ये बिजनेस बढ़ेगा कि कम होगा, टर्नओवर बढ़ेगा कि कम होगा? तो ये जब टर्नओवर बढ़ेगा, जब बिजनेस बढ़ेगा तो फायदा किसका होने वाला है? और आपका फायदा कब होने वाला है? जब इसको करेंगे या घर में बैठ जाएंगे तब फायदा होगा, है ना? तो सीधी सी बात है कि आगे आने वाला फ्यूचर वो फ्यूचर आने वाला है जितना पिछले दस सालों में ग्रोथ नहीं हुई है, जितनी पिछले बीस सालों में ग्रोथ नहीं हुई है, उससे कई गुना ज्यादा अगले पांच साल में ग्रोथ होने वाली है। और इसीलिए मैंने कहा है कि जितने लोग भी सीरियसली इस बिजनेस को करेंगे, बिल्कुल कमिटमेंट के साथ में इस बिजनेस को करेंगे, आगे आने वाले समय में वो मिलीनियर से कम नहीं होंगे, ये बिल्कुल पक्की बात है। ये सारे चेंजेस लगातार आ रहे हैं। इसकी आहट यदि आपको दिख रही है तो आप पहचानने की कोशिश करो कौन से बिग चेंजेस आ रहे हैं। यदि आप देखोगे तो अभी तक हम जब काम करते थे तो हमारी इसकी कोई पहचान नहीं थी डायरेक्ट सेलिंग को, और इसको थोड़ा सा अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता था। इसके बारे में ये बोला जाता था कि एक दूसरे को बनाने का बिजनेस है। क्या बोलते थे लैंग्वेज में? एक दूसरे को बनाने का बिजनेस बोलते थे। लेकिन काम करते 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 आज इंडियन गवर्नमेंट भी मानती है कि यदि रोजगार किसी को मिल सकता है तो सबसे ज्यादा रोजगार देने वाली इंडस्ट्री कौन सी है?
डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री है जो किसी को भी कभी भी कितना भी रोजगार दे सकती है। इसको पहचान लिया है और यही वजह है कि मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने इसके लिए गाइडलाइन लेकर के आई है और जितने भी स्टेट्स हमारे हैं वो हर स्टेट्स में लगातार ये गाइडलाइंस के ऊपर काम हो रहा है और हर स्टेट में आज सेंट्रल ने जो गाइडलाइन लाई है उसके हिसाब से ये लगातार काम चल रहा है। जो काम पिछले सत्रह सालों में हमारे साथ में नहीं हुआ था वो काम आपके आपके आते हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो आप लकी हैं कि मैं लकी हूँ? आप बहुत ज्यादा लकी हैं। क्यों? क्योंकि आप आ रहे हैं एक ऑथेंटिसिटी के साथ में आप काम कर सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स की जो गाइडलाइंस है उसमें Safe Shop पहली कंपनी थी जिसने सबसे पहले गाइडलाइंस को कंप्लाइंस किया था और अपना काम करना किया। हम कर क्या रहे हैं? बी अवेयर, हम अवेयर होना है हमको और क्रिएट अवेयरनेस, और हम लोगों को अवेयरनेस क्रिएट करनी है। यही करना है ना, अवेयरनेस क्रिएट करनी है। तो मुश्किल काम है क्या भाई? आज यदि आप देखोगे तो आज जो कुछ भी इंडिया में काम हुआ है वो अच्छे ही काम हुआ है कि लोगों ने किसी भी माध्यम से नेटवर्क की ताकत को पहचाना और नेटवर्क की ताकत को पहचानने के बाद में लोगों के बीच में जाकर के नेटवर्किंग क्यों करना है, टाइम फ्रीडम और फाइनेंशियल फ्रीडम का जो कंसेप्ट लोगों ने बताया है ये घर घर तक पहुंचा दिया है। और कुछ लोगों ने सही तरीके से पहुंचाया है, ज्यादातर लोगों ने गलत तरीके से पहुंचाया है। क्योंकि जब ये इंडस्ट्री रिवोल्यूशन की स्टेज में थी तो वहां पर लोगों ने कैसे भी करके काम करने की कोशिश की और अपने अपने तरीके से काम किया और गलत तरीके से भी काम करके इस इंडस्ट्री को बदनाम करने की कोशिश की। एग्जिस्टिंग में जो भी लोग हैं जिनको आप कांटेक्ट करते हो तो वो जो आपसे दूर भागते हैं, क्यों भागते हैं? क्योंकि गलत तरीके से उनके उनको अप्रोच किया है। लेकिन उनको पावर पता है कि नहीं है? उन सारे लोगों को पावर पता है कि इस इंडस्ट्री में कोई आदमी एकदम नॉर्मल पोजीशन से ज्वाइन करके कहाँ पहुंच सकता है, ये सारा कुछ लोगों को पता है। तो वो काम हमारा जो अवेयरनेस का था कम हो गया कि बढ़ गया? वो कम हो गया, वो काम पूरी तरीके से कम हो गया क्योंकि लोगों को अवेयरनेस तो है। अब ये जरूरत थी सिर्फ हमें एक ही काम करना है कि अभी गाइडलाइन आ रही है, इसकी बात करना है लोगों को। और Safe Shop इकलौती कंपनी है जो बहुत तेजी से ग्रो कर रही है, बहुत बढ़िया प्रोडक्ट्स हैं, बहुत बढ़िया इसमें अचीवर्स हैं, बहुत बढ़िया तरीके से इसमें काम कर रहा है। इतना ही तो काम करना है। और जब दमदारी के साथ में बार बार इस बात को आप किसी के सामने कहते हो, कॉन्फिडेंस के साथ में जब किसी आदमी को कहते हो, तो वो आदमी भी रुक करके चार बार सोचेगा कि यार ये जो बात कह रहे हैं वो कुछ अलग बात कह रहे हैं, इसमें सारा कुछ किया जा सकता है।
आपको सिर्फ इतना ही तो काम करना है। और आप देखो यदि फुल कॉन्फिडेंस के साथ में जो कुछ भी पीछे डेवलपमेंट हुए हैं उसकी बात यदि कॉन्फिडेंस के साथ में आप करते हो तो लोग धड़ाधड़ आपके साथ में आने शुरू हो जाएंगे। कोई मुश्किल मुझे दिखाई देती नहीं है। जब हमने ज्वाइन किया था तो कोई भी अर्निंग कर, नहीं कर रहा था, कोई भी बहुत अच्छे मुकाम पर नहीं था। लेकिन आज यदि आप देखोगे तो अभी ग्रेवाल साहब भी बहुत बढ़िया प्रेजेंटेशन देंगे, नंबर ऑफ लीडर्स हैं जो अपनी जिंदगी को बदल चुके हैं। लगातार लोगों की जिंदगी में बदलाव आता चला जा रहा है। यदि आप बिलीव के साथ में, कमिटमेंट के साथ में काम करोगे तो आपके साथ में भी ये सारा कुछ बहुत बढ़िया हो सकता है। यदि आप देखोगे तो करीब करीब तीन करोड़ रुपए का आपको इन्वेस्टमेंट करते हो, आपको मंथली रेंट होता है, ओपन और क्लोज करना पड़ता है डेली। ये सारी की सारी दिक्कतें हैं जब हम किसी ट्रेडिशनल बिजनेस को सेटअप करते हैं। उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि आपका वो बिजनेस आपको कुछ दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा। करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट करने के बाद भी ये सारे के सारे इन्वेस्टमेंट हम करते हैं और रेगुलर इनमें कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हम मंथली कुछ एक्सपेंडिचर्स करते हैं जो हमें करना ही पड़ते हैं। टेलीफोन का बिल देना ही पड़ेगा आपको, बिजली का बिल देना ही पड़ेगा आपको, कोई यदि स्टाफ है, कोई बड़ा बिजनेस कर रहे हैं आप तो स्टाफ रखना पड़ेगा, उसकी सैलरी देनी पड़ेगी। कुछ यदि रेंट पे आपने शोरूम लेके रखा है, दुकान लेके रखी है तो उसका किराया आपको देना ही पड़ेगा। लगातार ये सब काम आप कर ही रहे हो। लेकिन यदि मैं आपसे बोलूं कि आपको तीन करोड़ का बिजनेस आपको बहुत कम पैसे में मिल जाता है और जितना आपको मंथली हो रहा है उसमें से कुछ थोड़ा सा ही एक्सपेंडिचर यदि आपको करना पड़ता है तो क्या आप करने के लिए तैयार हैं? ये बिजनेस आपको वो कुछ दे सकता है, सिर्फ हमें मेंटेलिटी बदलने की जरूरत है। थोड़ा सा अपने को बिजनेसमैन बनना पड़ेगा, बिजनेस थॉट डेवलप करने पड़ेंगे, बिजनेस रन किस तरीके से करता है इसके तरफ थोड़ा सा विचार लेकर के आना पड़ेगा। यदि बिजनेस माइंडसेट यदि आप चेंज करना शुरू कर देते हैं तो आपके साथ में बहुत अच्छे काम हो सकते हैं। ठीक है, ट्रेडिशनल बिजनेस होता है और हम भी एक बिजनेस को कर रहे हैं, इस बात को सबसे पहले आप याद रखना है। मैं बाद में इस चीज को कनेक्ट करके आपको बताऊंगा कि यदि आप बिजनेस कर रहे हैं तो मैं आपसे पूछूंगा कि, कि किस किस तरीके से अब आगे हम डेवलप कर सकते हैं। यदि स्टेजेस की हम बात करेंगे तो चार स्टेजेस से किसी कोई भी इंडस्ट्री निकलती है, गुजरती है। नंबर पहला जो स्टेज होता है वो निगेटिव फेज होता है किसी भी इंडस्ट्री को मार्केट में आकर के सक्सेस लेने के लिए। शुरुआत जब होगी, यदि हम बैंक इंडस्ट्री की बात करें तो आज जो बैंक्स को एक्सेप्टेंस है, क्या जब बैंक्स का शुरुआत हुई थी यहाँ इंडिया में, क्या इतना आसान था कि बैंक में लोग अपना पैसा रखेंगे? क्या लोग बिलीव करते थे कि बैंक जैसी जगह पे हम अपनी पूरी जिंदगी भर की कमाई को कर सकते हैं? क्या क्या उस समय जो परेशानी थी आज हम परेशानी देख पा रहे हैं क्या? नहीं देख पा रहे हैं। तो शुरू में बैंकिंग इंडस्ट्री में बहुत बड़ा काम हुआ, रिवोल्यूशन आया, उसका राष्ट्रीयकरण किया गया, नेशनलाइज किया गया इसको, और धीरे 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 कर करके लोगों का फेथ आया। और आज यदि आप देखोगे तो हम कल्पना ही नहीं कर सकते हैं कि हमारी ज़िंदगी बगैर बैंक के चल भी सकती है। इंश्योरेंस करना इतना आसान था क्या? इंश्योरेंस इंडस्ट्री में लोग भागते थे कि यार फालतू का पैसा देने से क्या मतलब है, ये तो मौत का डर दिखाते हैं और हमसे पैसा लेकर के जाते हैं। शुरू शुरू में जो पुराने लोग हैं उनको पता है कि ये कैसे सेटअप हुआ है। लेकिन आज मुझे बताओ कि हर आदमी अवेयर है कि नहीं है? हर आदमी चाहता है कि उसका इंश्योरेंस हो और उसका बेनिफिट मिले, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, सारे लोग जानते हैं। लेकिन इस इंडस्ट्री को इस मुकाम पर पहुंचने में इतना आसान नहीं था, वक्त लगा है। आज यदि आप देखोगे तो निगेटिव फेज से ये सारी चीज़ निकल के आज बहुत पॉजिटिव फेज में आ गई है। पॉजिटिव फेज वो वो टाइम होता है जहाँ पर सारे लोग उस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, बहुत सारे लोग मना करते हैं, लेकिन धीरे धीरे सक्सेस देख करके लोग उस इंडस्ट्री में आना शुरू करते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं। और तीसरा फेज फेज जो होता है वो ग्रोथ का फेज होता है। ग्रोथ में वो इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा ग्रोथ करती है, फिर कोई दूसरी इंडस्ट्री आती है, इस तरीके से काम चलता है। और तीसरा फेज जो होता है वो सेटलमेंट का फेज होता है। ये सारे फेजेस को, चार फेजेस को देखने के बाद में आपको क्या लगता है कि हमारी कंपनी अभी किस फेज में है? हेलो, बहुत सारे लोग ये निगेटिव फेज में तो सब गायब हो जाते हैं, ठीक है। ये अभी भी बस निगेटिव फेज से पॉजिटिव फेज में बस आ ही रही है जब से ये गाइडलाइंस आ गई है। ये आना ही था, ये समय की मांग थी। और नेचर में ऐसा होता ही है कि जब लगातार इतने सारे लोग मिलकर के किसी काम को करते हैं तो वो इंडस्ट्री हंड्रेड परसेंट सफल होती ही है। और उसका नतीजा ये रहा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सोचना पड़ा और इसके लिए गाइडलाइन लेकर के आई। और इसको आप आप सम्मान के साथ में एज ए एस्टेब्लिश्ड बिजनेस कर सकते हैं। एक समय ऐसा था कि एल आई सी एजेंट बनना बहुत मुश्किल काम था, लोगों को समझाना, लोगों से बातचीत करना बहुत मुश्किल काम था। लेकिन धीरे धीरे जो लोग भी उस उस इंडस्ट्री में शामिल हुए उन लोगों ने बहुत अच्छा पैसा बनाया। आज यदि आप देखोगे तो डी एस ए बनना, डायरेक्ट सेलिंग एजेंट, यदि आप इस इंडस्ट्री में आते हो तो अभी धीरे धीरे इसको मान्यता मिल रही है। और आपके लिए जानकारी के लिए बता दूं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में एम बी ए में मल्टी लेवल मार्केटिंग को पढ़ाया जाने लगा है, ठीक है। तो ये रिवोल्यूशन, ये विजन आपको दिख जाना चाहिए कि आगे आने वाले समय में क्या होने वाला है। साइकिल, रॉकेट, चांद। आपसे सवाल है, यदि चांद पे जाना है तो साइकिल से जाना ठीक रहेगा या रॉकेट से? साइकिल से जा सकते हैं चांद पे? तो हमारे जो ख्वाब हैं, हम जो जीवन में पाना चाहते हैं, वो तो बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं, और हम जा किससे रहे हैं उनको उनको पाने के लिए?
तो उसको मान लो कि आपके जो ख्वाब हैं वो चांद के बराबर है और चांद पे चांद के बराबर है और उस चांद को पाने के लिए हम साइकिल से जा रहे हैं, कितनी भी मेहनत कर लेंगे क्या हम पहुंच पाएंगे चांद पे? वैसे ही हमारे साथ में है कि ख्वाब तो हमारे बड़े बड़े हैं। एक तरीका तो ये है कि हम कॉम्प्रोमाइज़ कर लें या फिर किसी रॉकेट को ढूंढ लें। और आपके लिए खुशखबरी है कि आप अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए, अपने चांद पर पहुंचने के लिए अभी साइकिल की जरूरत नहीं है। एक ऑप्शन Safe Shop के रूप में रॉकेट आपके हाथ में है, इसको बस बैठना है और उड़ जाना है। ठीक है, जिंदगी भर का सारा काम अगले तीन साल में यदि करना चाहते हो और मौज की जिंदगी जीना चाहते हो तो आपके लिए इससे बेहतर कोई ऑप्शन नहीं है। सबसे पहली जो प्रॉब्लम है कि हम काम करते करते हमारा एक एक दुनिया बन जाती है, एक छोटी सी दुनिया होती है जिसमें हमारे गिने चुने कुछ दोस्त होते हैं और उन दोस्त के अलावा हम अपनी ज़िंदगी को देख ही नहीं पाते हैं कि हमारी ज़िंदगी कुछ हो सकती है। हेलो, इसको समझने की कोशिश करना है। हम जब फिल्म देखने जाएंगे, हम कोई एक अहम निर्णय लेना होगा, हमको कुछ करना होगा, कुछ बर्थडे पार्टी होगी, कुछ आयोजन होगा घर में, कुछ एक महत्वपूर्ण आपको डिसीजन लेना होगा अपनी ज़िंदगी का, तो हमारा कोई ना कोई एक बहुत ही अजीज दोस्त होता है, कुछ मित्र होते हैं जिन पे हम बड़ा भरोसा करते हैं और हमें लगता है कि ये ज़िंदगी में बहुत बढ़िया हो जाएगा। ऐसा मेरे साथ कई दिनों तक चलता रहा। जब मैं अपना कंप्यूटर का व्यवसाय कर रहा था उसी समय मेरे कुछ दोस्त थे, बहुत ज़्यादा दोस्त तो नहीं थे, गिने चुने वहाँ जबलपुर में कुछ दोस्त थे और हम दोस्त जो थे वो आपस में बार बार मिलते थे और एक दूसरे को खुश करते थे कि यार कितना बढ़िया है, सारा कुछ है, और निगेटिव बात भी किया करते थे। निगेटिव बात में ये क्या करते थे कि कभी तो हम प्लान बनाते थे कि यार हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, और दिन भर प्लान बनाने के बाद दूसरे दिन वो सारी चीज़ें खुश हो जाती थी। फिर सोचते थे कि ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, बात खत्म हो जाती थी। हम कभी आगे नहीं बढ़ पाए और आगे नहीं बढ़ पाए तो इसके पीछे रीजन क्या है, आज मुझे समझ में आता है कि जैसा वो था वैसा मैं था, जैसा मैं था वैसा वो था, और दोनों को एक दूसरे के सहारे की इसलिए जरूरत पड़ती थी कि हम निगेटिव सोचा करते थे और एक दूसरे की तारीफ करते थे। वो दोस्त यदि मेरी तारीफ करता तो सबसे अच्छा दोस्त तो कहलाएगा ही कहलाएगा, मेरे हर वक्त में काम कर रहे हैं। जबकि अब समझ में आता है कि उसके पास काम कुछ था नहीं, वो जानता कुछ था नहीं। आज ये बात समझ में आ रही है कि मैं जिंदगी भर भी उसके साथ में रहता तो मैं उतना ही रहता जितना वो था। ये बहुत बाद में मुझे बात समझ में आई और मैंने अपनी ज़िंदगी का, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अपने दोस्तों से बिल्कुल मुंह मोड़ लेना और आप बिल्कुल उनके साथ में देखना बंद कर देना, ये बिल्कुल मैं नहीं कह रहा हूँ। मैंने सिर्फ एक ही बात जो बचपन से सिखाई गई थी वो कभी नहीं मानी, और ऐसा हर आदमी के साथ में होता है कि जैसी रहेगी संगत वैसी होगी।
रंगत। जैसे होंगे दोस्त वैसा बनेगा हमारा जीवन। हमारी कंपनी जैसी होगी, हम जिन लोगों के बीच में रहेंगे हम वैसे ही बनने वाले हैं। हमारे साथ में जीवन में और ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला, ऐसा हमारे साथ में होने वाला है। तो मेरे जैसे दोस्त थे, मैं रोज शाम को मिलता था, निगेटिव बातें करते थे कि यार कुछ नहीं हो सकता है, ये तो बेकार है, वही तो किस्मत ही खराब है, कैसे होगा, क्या होगा, अरे मज़ा नहीं आ रहा है। हमेशा इस तरह के निगेटिव अफर्मेशन और निगेटिव बातें किया करते थे। लेकिन जब मैंने थोड़ा सा साहस किया उनको छोड़ने का और अपनी दुनिया बनाना शुरू किया, तो आप सोचो कि जहाँ पाँच सात दस दोस्त थे उनसे ये बीस लाख परिवार जो है जो मुझे जानने लगा। जब मैं मैंने मेरे दिमाग ने ये एक्सेप्ट कर लिया कि इनके बगैर भी मेरी ज़िंदगी हो सकती है, मैंने अपने आप को उसमें डालना शुरू किया, अपने आप पे भरोसा किया, आगे बढ़ता चला गया। और उसका नतीजा ये रहा कि वो जो निगेटिव लोग थे उनसे मेरा पीछा छूटा, मैं एक नई दुनिया में आया, वहाँ पे नई चीज़ें सीखने की मौका मिला और मैं हिम्मत करके इसमें आगे बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया। ज़्यादातर समय ये होता है कि आदमी सब कुछ करने के बाद में जो एक सर्कल उसने बना करके रखा है उसको वो छोड़ नहीं पाता है। वो जब ज्वाइन नहीं करता है तो उसको ऐसा लगता है कि यार वो तो आया नहीं, मतलब ये बिजनेस बिल्कुल खराब है। मतलब हम हर चीज़ को रिलेट करने की कोशिश करते हैं कि यदि वो नहीं कर रहा तो मेरा काम तो हो ही नहीं सकता है। हम शुरू के फेज में इस तरह से होते हैं। और जिन लोगों ने भी अपना घर छोड़ा है, जिन लोगों ने भी अपने जो दोस्त थे उन लोगों को छोड़ा है, तो उन लोगों ने हमेशा कामयाबी ली है। ये इतिहास गवाह है, जिन लोगों ने भी अपने घरों को छोड़ा है। तो आपको क्या करना है, उन दोस्तों से आपको दुश्मनी नहीं करनी है, उन दोस्तों से आपको बिल्कुल किनारा नहीं करना है, उनसे दोस्ती बनाए रखना है, लेकिन आपको अपने काम पर फोकस करना है और अपने निर्णय खुद लेना है और खुद काम करने की कोशिश करनी है। वो आए तो और नहीं आए तो कर सकते हैं। एक सिस्टम है जो यहाँ काम कर रहा है, उस सिस्टम के तरीके से यदि आप काम करोगे तो आप बहुत बढ़िया कामयाबी के साथ में काम कर सकते हो। ठीक है, शुरू में मिस्टेक्स होती हैं, लेकिन हम क्या कर रहे हैं हमको पता होना चाहिए। एक सिस्टम है जिसके तहत ये सारा कुछ काम हो रहा है और इस सिस्टम का नाम क्या है? Success Support System है। Success Support System में इन सत्रह सालों में हर तरीके से काम करने के बाद में ये पता चल गया है कि इसमें सही तरीके से काम करके हम किस मुकाम पर पहुंच सकते हैं। उन चीज़ों को आपको डुप्लीकेट करना है, उन चीज़ों को आपको कॉपी करना है। यदि सही सिस्टम, सही अप्लायंस यदि आपने अपने आप को अटैच कर लिया तो आप बहुत बड़ा काम कर सकते हैं। बगैर सिस्टम के आप काम नहीं कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ भोपाल में आया तो एक नया सिस्टम है, मैं देख रहा हूँ धीरे धीरे ये ग्रो कर रहा है और मुझे लग रहा है धीरे धीरे हो जाएगी। छोटी छोटी मिस्टेक्स है जो हुई, जो मैं हम लोग को तुरंत दिख गई। सबसे पहले तो अमरजीत जी को कॉल करना चाहिए था कि पता नहीं क्या मिस्टेक्स हुई, वो कॉल नहीं कर पाए, उनको साथ में आना पड़ा कोई ऐसा। इतने बढ़िया डायमंड का हमारा सिस्टम है। डायमंड एक ऐसी चीज़ होती है जो ये समझ लो कि आदमी जब बन जाता है तो वो ना केवल सफल होता है, सफल तो हो ही गया, उसके साथ में टाइम फ्रीडम, फाइनेंशियल फ्रीडम तो आ ही गई, लेकिन वो एक ऐसा रोल मॉडल बन जाता है हमारे लिए जो हमारे बिलीव के को कहीं ना कहीं जागृत करने की कोशिश करता है। हमारा बिलीव यदि बनता है तो डायमंड को देखने को मिलता है। तो एक एक चीज़ हमने ये देखी। इस तरह से छोटी छोटी चीज़ें होती है जो कहीं ना कहीं हमारे पूरे सिस्टम में फ़र्क पड़ती है। कहने का मतलब यह है कि पूरा का पूरा सत्रह सालों में ये पूरा सिस्टम जो है इस तरीके से डिजाइन हो गया है, इस तरीके से स्टैब्लिश हो गया है। यदि उसको सही सिस्टम को सही तरीके से यदि आप डुप्लीकेट करते हो तो आप कामयाब हो जाते हो। ये सही सिस्टम की समझ कहाँ से आपको डेवलप होगी? आपकी जो सक्सेसफुल अपलाइन है वो, और कई बार सक्सेसफुल अपलाइन जो सक्सेस हो गई है, ये भी हो सकता है कि वो उसने दस हज़ार के आंकड़े पूरे कर लिए हों, लेकिन फिर भी वो सिस्टम के बाहर के कुछ ऐसे काम हो सकते हैं कर रही है। तो हम क्या करेंगे तो उसको देख सकते हैं। हेलो, बहुत बढ़िया। प्रगति पथ, प्रगति पथ आपके पास में बहुत अच्छा अच्छा ऑप्शन है। प्रगति पथ एक बुक है जिसमें सारे के सारे स्टेप्स दिए हुए हैं। आपको कुछ बहुत भारी भरकम काम करने की जरूरत नहीं है, उसमें कुछ लिमिटेड स्टेप्स हैं, यदि उनको यदि आप फॉलो करते हैं तो आप बहुत बढ़िया तरीके से कामयाब हो सकते हो। जनरली ये देखा जाता है या बचपन से हमारे दिमाग में बैठा दिया गया है कि ज़्यादा पैसे कमाने के लिए ज़्यादा टैलेंट चाहिए, ज़्यादा अनुभव चाहिए और ज़्यादा कुछ करना पड़ता है, ज़्यादा कुछ मेहनत करनी पड़ती है जब जाकर के पैसा आता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, कुछ सिस्टम है, कुछ डुप्लीकेशन के प्रिंसिपल्स हैं, उनको फॉलो करके, कुछ गिने चुने स्टेप्स हैं, उनको फॉलो करके बहुत आसान तरीके से आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं। लेकिन बचपन से हमने क्या सीखा हुआ है कि पैसे मुश्किल से आते हैं, तो हम क्या करते हैं, इस बिजनेस को भी थोड़ी सी मुश्किल करते हैं, कठिन बनाते हैं, उसके बाद में करना शुरू करते हैं। जबकि ये बिजनेस कितना आसान है वो सारा कुछ प्रगति पथ में स्टेप्स दी हुई है, आपको सिर्फ उसी को फॉलो करना है। कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी से क्या हो सकता है, देखो पत्थर में सुराख हो सकता है। लगातार काम करना, हमको जब मर्जी हुई तब काम कर लिया, जब अच्छा लगा तब काम कर लिया, जब हमें लगा हमने काम बंद कर दिया। यदि हम रुक रुक करके काम कर रहे हैं तो कोई बड़ा काम नहीं कर पाएंगे। कंसिस्टेंसी से लगातार आप काम कर रहे हैं किसी भी परिस्थिति में। आप मुझे बताइए कि तीन करोड़ का, दस करोड़ का, सौ करोड़ का यदि कोई आदमी अपनी इंडस्ट्री लगाता है, बिजनेस स्टार्ट करता है, क्या वो कैजुअल तरीके से काम करता है? क्या मर्जी हुई तो चले जाएंगे, दुकान खोल लेंगे, नहीं हुई तो चलेगा, ऐसा कोई करता है क्या? लेकिन इस बिजनेस में जो आपको इतनी बेहतरीन जिंदगी दे सकता है, इसके लिए क्या कंसिस्टेंसी से हम काम कर पाते हैं क्या? यदि आप करोगे, क्योंकि मैंने तो जिस दिन इस बिजनेस को ज्वाइन किया था उसी कंसिस्टेंसी से, उसी एटीट्यूड से कि मैं एक बहुत छोटा मोटा बिजनेस नहीं कर रहा हूँ, मैं बहुत बड़ा बिजनेस कर रहा हूँ, इस एटीट्यूड के साथ में रेगुलर मैंने काम किया है। कई बार ऐसी जरूरत पड़ी है जब मुझे कमिटमेंट दूसरी जगह भी देना था, लेकिन जब मैंने देखा तो मैंने अपने बिजनेस को पहले कमिटमेंट दिया।
यदि ये चीज़ आप देख लेते हैं और प्रायोरिटी आप इस बिजनेस को देना शुरू करते हैं तो आपके साथ में बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ सकते हैं। कभी भी क्विट ना करें। ऐसे बहुत सारे मौके आएंगे जब आपको लगेगा कि यार ये बिजनेस नहीं हो पाएगा, मैं तो नहीं कर पाऊंगा। तो आप कल्पना करो कि आज से सत्रह साल पहले जिस लेवल पर आप लोग काम कर रहे हैं, मुझे भी नहीं लगता होगा कि यार ये नहीं हो पाएगा, अब तो मैंने बहुत करके देख लिया, लोग तो ज्वाइन ही नहीं करते हैं, लोग तो पता नहीं क्या है, अब नहीं हो पाएगा। ऐसा कई बार मौका आता है, आपके दिमाग में कुछ बात आती है? हेलो, कुछ लोग तो अपने इंटरेस्ट से आए हैं, कुछ लोग दूसरों के इंटरेस्ट पे यहाँ पे आकर के बैठे होंगे कि जैन साहब आ रहे हैं, ग्रेवाल साहब आ रहे हैं। ऐसा भी होगा, बहुत प्रमोट किया होगा, आ जाओ जिंदगी बदल जाएगी करके। कहने का मतलब यह है कि जिस पोजीशन पर आप हैं उसी पोजीशन पर जितने भी अचीवर्स हैं उन्होंने अपने लाइफ को अब वहां तक पहुंचाया हुआ है। उनके साथ भी तकलीफ आई थी। लेकिन चलो मैं अपना उदाहरण लेता हूँ या ग्रेवाल साहब का उदाहरण लेता हूँ जो यहाँ सामने बैठे हुए हैं, या फिर आपके निखिल जी हैं या फिर अमरजीत जी हैं। इनको जब मुश्किल आई थी, मुझे जब मुश्किल आई थी, तो हम भी क्विट करने का बहाना जो सबसे आसान है कर सकते थे। और क्विट करके घर बैठ जाते तो क्या कंपनी रुक जाती है क्या? शायद रुक जाती। किस्मत से, मेरी किस्मत से चली है कंपनी। हाँ, कुछ भी नहीं हो रहा था, कुछ भी नहीं होता। मैं यदि नहीं करता तो काम बिल्कुल रुकने वाला नहीं था। लेकिन यदि मैंने क्विट नहीं किया और मैं लगातार इसमें लगा रहा तो वो बेनिफिट मिला कि नहीं मिला? इसमें सिर्फ आपको एक ही मैसेज है, किसी भी परिस्थिति में कितनी भी तकलीफें आए, आपको क्विट करने की बात कभी जिंदगी में सोचनी नहीं है। Believe it and achieve it. आपको बिलीव करना है और अचीव करना है। ऐसी बहुत सारी चीजें मेरे ख्याल से आप देख करके जा रहे हैं जिससे आपका बिलीव लेवल निश्चित रूप से बड़ा होगा। बाकी की चीजें मैं अभी यहीं पर विराम करता हूँ, सारी चीजों को यहीं पर क्लोज करता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि हमारे बीच में, क्योंकि ग्रेवाल साहब और मैं दोनों ने मिलकर के इस बिजनेस को बहुत शुरुआत से हम लोगों ने काम किया है। बिल्कुल स्क्रैच पे जब हम थे, हम लोगों ने साथ में बैठ करके स्कूटर पर घूम करके इस बिजनेस को डेवलप किया है। और जब ये बिजनेस धीरे धीरे बढ़ता चला गया तो आज ये समझ लो कि ऐसा कई बहुत मुश्किल से ही मौका आता है कि ग्रेवाल साहब और हम साथ में कहीं पर किसी स्टेज पर मिलें। और आज मुझे भी ये सौभाग्य मिला हुआ है कि ग्रेवाल साहब के साथ में आज उनके पास जो इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि आपको पता होगा कि ग्रेवाल साहब और उनकी टीम में ऐसे करीब करीब छः सात लोग हैं। अभी रिटेल लास्ट बाईस तारीख को लॉन्च हुआ था और सिर्फ एक महीने के अंदर सात लोग ऐसे हैं जो कैपिंग पर पहुंच गए, और वो सातों के सातों ग्रेवाल साहब के टीम से हैं। जिस दिन से जिस दिन से रिटेल का प्रोग्राम लॉन्च हुआ है, रिटेल का प्लान लॉन्च हुआ है, तब से लगातार ग्रेवाल साहब फील्ड पर काम कर रहे हैं। और एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने डुप्लीकेट बहुत बढ़िया तरीके से किया, ऐसे मुकाम को हासिल करके इतने बढ़िया तरीके से सक्सेस लेकर के दिखाई है कि आज जब भी Safe Shop में सक्सेस की बात की जाती है तो ग्रेवाल साहब का नाम बहुत फख्र से और बहुत सम्मान के साथ में लिया जाता है।
तो आज हमारा सबका सौभाग्य है। मैं अपनी बातों को यहीं पर विराम देता हूं, लेकिन मैं आपसे कमिटमेंट चाहता हूं कि आज जो कुछ भी इन स्लाइडों के माध्यम से मैंने आपके साथ में जो बातचीत की है, निश्चित तौर पर आपने कहीं ना कहीं अपने आप को स्लाइड में देखा होगा। देखा? मैंने जिस तरीके से जिंदगी किस तरह से बदलती है, सारा कुछ मैंने कोशिश की है कि आपके साथ में शेयर करूं और आपको बताऊं कि एक किसी भी पोजीशन पर रह करके भी इस बिजनेस में थोड़ी सी मेहनत की जाए, थोड़ा सा ध्यान दिया जाए और एक कमिटमेंट के साथ में यदि हम काम करते हैं तो ज़िंदगी बदल सकती है। ये सारा कुछ आपने इन स्लाइडों के माध्यम से देखा। मैं बस एक ही कमिटमेंट आपसे चाहता हूँ कि अभी ग्रेवाल साहब और मेरी बातचीत हुई थी, कुछ लोग हमसे टाइम मांग रहे थे कि सर बहुत जल्दी यदि एक बार और टाइम मिल जाएगा तो हम ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे। तो बहुत खुशी की बात है कि ग्रेवाल साहब ने और मैंने अपना शेड्यूल जो है यहाँ के लिए पक्का कर दिया है और तीन तारीख तीन दिसंबर को हम दोबारा से इसी हॉल में आ रहे हैं। आपने सबसे पहले मैंने भोपाल के बारे में दो बार एक बात देखी है कि भोपाल में कोई काम होता नहीं और होता है तो फिर वो रुकता नहीं है, और मुझे ऐसा लग रहा है कि अब ये काम रुकने वाला नहीं है। और एक चीज और है कि मैं कहीं जाता नहीं और जाता हूं तो काम किए बगैर रहता नहीं हूं। चाहे कुछ भी रहा हो, जैसा भी रहा हो, अब यहाँ काम होने से कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। तो आप सभी लोग सभी लोग बधाई के पात्र हैं। मेरी तरफ से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। गो डायमंड, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.